खबर ग्वालियर से है जहां से रिष्टों को शर्म शार कर देने वाला मामला सामने आया है जहां एक देवर ने अपनी प्रेगनेंट भावी को एनरजी के लिए नसीरा जूस पिलाया और उसके साथ कई बार दुश कर्म किया वहीं जब महिला को हो साय तो से हसास हुआ कि उसके साथ गलत हुआ है मामले की शिकायत महिला ने पती और सास से भी की जिस पर पती ने कहा कि देवर के पैसों से पूरा घर चलता है इतना तो सेहन करना पड़ेगा इस के इसके बाद देवर की हिम्मत और बढ़ गए इसके की मांग भी शुरू कर दी इगटना 2018 से मार्च 2022 के बीच करहिया के पचौरा गाउं की है पुलिस ने महिला के शिकायत पर आरोपी देवर के खिलाब दुशकर्म का मामला दर्ज कर लिया है जबकि महिला के पती सास और आने परिजनों पर आरोपी की मदद करने और देहेज के का मामला दर्ज किया गया है वही महिला के शादी 20 जून 2018 में भिदरवार करहिया के वचारा गाउं के रहने वाले युवक के साथ हुई थी शादी के कुछ समय बाद ही महिला प्रेगनेंट हो गई जहां दो साल पहले उसका देवर उसके लिए जूस लाया जहां जूस देने क जिसके चलते महिला ने थाने में पहुँचकर अपनी आपीती सुनाई और मामला दर्ज कराया है पुलिस ने फर्यादी महिला के शिकायत पर देवर के खिलाब दुशकरों का मामला दर्ज करने के साथ ही पती, सास, ससुर और परिवार वालों के खिलाब दहेज परतारना का आमाम लादर्च कर लिया है करिया रेक्षा है कि बिवास मेला ने आपने देवर के खिलाब प्रक्ण पंजिवत कर आए गूत किया है आरप्री की तलास के जारी है प्रक्ण वेविश्टा में करवाई के जारी